Hello students, welcome to definite success Pathshala. इस पाठशाला में मैं रूपाली वर्मा आपके लिए हिंदी लेकर आती हूँ और आज जो हिंदी का सब्जेक्ट मैं लेकर आई हूँ ये class 10th Hindi course A का व्याकरण का टॉपिक है, vachya. क्या होता है vachya, इसके कितने भेद होते हैं, ये सारी ही चीज़ें आज के हम वीडियो में जानने वाले हैं। और ख़ास तौर से एक चीज़ पर और ध्यान देंगे, vachya को लेकर कंफ्यूजन होता है किस vachya में क्या चीज़ें कॉमन है क्या चीज़ें नहीं है, तो ये भी आज हम समझेंगे। ध्यान दीजिएगा आप, सबसे पहली चीज़ जो है, जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं बहुत ध्यान से देखिएगा, आपको एक बार में ही सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। हम्म? तो शुरू करें। सबसे पहले हमारे पास में आ रहा है vachya. vachya का अर्थ है बोलने का विषय, अर्थात यहाँ पर टॉपिक से बात नहीं हो रही, बोलने का विषय मतलब टॉपिक नहीं हो रहा है, जैसे हम बोल रहे हैं, ठीक है, तो हमारे बोलने पर तीन चीज़ों का फ़र्क पड़ेगा। पहली चीज़ क्या है, या तो किसी काम को मैं कम कर रही हूँ तो मैं मेरी जो मेरा जो क्रिया होगी वो सीधे कर्ता अर्थात मेरे पर फल देगी, ठीक है। दूसरी चीज़ जो होती है वो होती है कर्म कर, जहाँ पर काम को ज़्यादा तवज्जो दिया जाता है, यानी कि जो काम हो रहा है उसको हम ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। एक सेंटेंस ऐसा हो जाता है जिसमें हम कर्ता की इम्पोर्टेंस दिखाते हैं जो काम को करने वाला है। दूसरी इम्पोर्टेंस रहती है उसकी जो काम किया जा रहा है उसकी इम्पोर्टेंस रहती है। और तीसरा, जहाँ ना कर्ता होगा ना कर्म होगा, जहाँ मेरी फीलिंग्स जो हैं वो सबसे ज़्यादा हाई लेवल पे होंगी, ठीक है। तो ये तीन होते हैं बोलने के विषय, यानी कि हम बोलते समय किस चीज़ पे ज़्यादा जोर दे रहे हैं, यानी कि उस वाक्य में क्या चीज़ सबसे महत्वपूर्ण है, कर्ता है, कर्म है या भाव है, यही चीज़ आपकी vachya कहलाती है। और vachya का जो पहचानने का सबसे अच्छा तरीका है, जो हम क्रिया देखते हैं, हमें क्रिया से पता चलता है कि वो vachya किससे संबंधित है। अब क्रिया सिर्फ सिंगल नहीं होती, वो हमेशा अपने सहायक क्रिया के साथ रहती है। वही चीज़ें अब आपको यहाँ पर समझनी है कि किस vachya के साथ में किस तरह की क्रिया और सहायक क्रिया लगने वाली है, इन्हीं को हम देखेंगे। तो बोलने का विषय का आपको समझ गया, यानी कि जो हम बोल रहे हैं, बोलते समय हम किसको ज़्यादा महत्व दे रहे हैं, हम कर्ता को महत्व दे रहे हैं, कर्म को महत्व दे रहे हैं, या हम भाव को महत्व दे रहे हैं, यानी कि फीलिंग्स को महत्व दे रहे हैं। हम्म? क्रिया के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि उसके द्वारा किए गए विधान का विषय कर्ता है, कर्म है या भाव है, उसे vachya कहते हैं। तो समझ में आया, सिंपल सी चीज है, क्रिया के जिस रूप से। अब कोई भी अगर हम सेंटेंस बोलते हैं तो उसमें क्रिया तो होती है, होगी ना क्रिया। अब उस क्रिया में अब आपको ये देखना है कि उसका विषय कर्ता है, यानी कि उस सेंटेंस में कर्ता काम कर रहा है या काम को ज़्यादा महत्व दिया जा रहा है या भाव को ज़्यादा, वही क्रिया का विधान आपका vachya कहलाता है। अब इसकी डेफिनेशन देखिए, दूसरों शब्दों में क्रिया के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि उसके प्रयोग का आधार कर्ता, कर्म या भाव है, उसे vachya कहते हैं।
ठीक है, अब आपको समझ में आ गया ये चीज़ क्या है। अब हिंदी में vachya के भेद, हिंदी में vachya के तीन भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं। क्लियर? अब ये तीन भेद कौन-कौन से हैं यहाँ पर देखिए। सबसे पहला है हमारा कर्तवाच्य, दूसरा कर्मवाच्य और तीसरा है भाववाच्य। ठीक है, हिंदी में तीन तरह के vachya हैं। कर्तवाच्य जिसमें कर्ता की प्रधानता होती है, कर्मवाच्य जिसमें कर्म की प्रधानता होती है, और तीसरा होता है भाववाच्य। अब यहाँ पर देखिए क्या, क्रिया का मुख्य संबंध कर्ता के साथ होता है। कर्तवाच्य में हमेशा, जब हम कर्तवाच्य पढ़ते हैं तो कर्तवाच्य में हमेशा क्रिया का संबंध सीधे हमारे किसके साथ होता है? कर्ता के साथ होता है। अब क्रिया की जो भी लिंग होगा, वचन होगा और आपका जो भी काल जो भी होगा वो सभी कर्ता से ही अटैच करेगा। अगर कर्ता स्त्रीलिंग है तो क्रिया स्त्रीलिंग होगी, कर्ता अगर एक वचन है तो क्रिया एक वचन होगी। ठीक है, ये किससे संबंधित रहेगा? आपका कर्ता से संबंधित रहेगा। समझ गए आप? फिर हम आते हैं दूसरा है कर्मवाच्य। कर्मवाच्य में क्रिया का मुख्य संबंध कर्म के साथ होता है। अब कर्म है ते, जैसे यहाँ पर जब हम कर्म है उसको प्रदर्शित करने के लिए कुछ जो है परसर्ग को हम जोड़ते हैं। इसमें कुछ परसर्ग यानी कि विभक्तियों को जोड़ते हैं। जैसे आपका हो गया से, के द्वारा या द्वारा, जैसे परसर्ग जोड़े जाते हैं इसके अंतर्गत। अब यहाँ पर जो है क्रिया किससे संबंधित होगी? कर्म से। अब कर्म का जो भी लिंग होगा, वचन होगा, कर आपका क्रिया भी उसी लिंग और वचन में होगी। अब आते हैं हम भाववाच्य। क्रिया का मुख्य संबंध भाव के साथ, अर्थात क्रिया खुद ही मुख्य हो जाती है। अब यहाँ पर क्या है, संबंध भाव के साथ, यानी कि जो उस वाक्य को बोल रहा है उसके भाव यानी फीलिंग के साथ अटैच होगी, और इसमें क्रिया किसी के साथ संबंध नहीं होकर अपने आप में प्रधान होती है। और इसकी ये भी पहचान रहती है, इसमें क्रिया हमेशा अकर्मक रहेगी, पुल्लिंग रहेगी और एक वचन रहेगी। भाववाच्य में ये तीन चीजें कॉमन होती हैं। मतलब कोई भी आप कह रहे कर्ता कर्म कुछ भी हो, लेकिन आपका उसमें हमेशा क्रिया कर्मक होगी, चाहे वाक्य में कर्म हो मगर क्रिया कर्म से अटैच नहीं करेगी। दूसरी चीज, आपका कर्ता स्त्रीलिंग हो चाहे पुल्लिंग हो, क्रिया हमेशा पुल्लिंग रहेगी। तीसरा, इसमें हमेशा एक वचन ही रहेगी, चाहे आपका क्रिया या कर्म एक वचन हो बहुवचन हो, कुछ भी उससे मतलब नहीं, लेकिन क्रिया हमेशा क्या रहेगी आपकी, एक वचन ही रहेगी। तो ये कुछ चीज़ें हैं। अभी तो मैंने आपको इनिशियल लेवल पर समझा दिया। अब हम बढ़ते हैं आगे। अब आगे हम क्या बढ़ेंगे, इसमें एक एक करके भेद। जैसे हमने बताया प्रयोगों के अनुसार vachya के तीन भेद हैं, कर्तवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। बस अब आप इसको ध्यान रखना है। पह-, सबसे पहला जो है ना, पूछा जा सकता है कि क-, vachya के कितने भेद होते हैं, तो आप सीधे सीधे बता सको कि तीन भेद होते हैं। वो तीन भेद के नाम क्या हैं? कर्तवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। ठीक है, अब आ गए हम कर्तवाच्य पे। कर्तवाच्य जिस वाक्य में कर्ता की प्रधानता होती है, अर्थात किरता, कर, क्रिया का प्रयोग कर्ता के लिंग वचन कारक के अनुसार होता है और इसका सीधा संबंध कर्ता से होता है, तब कर्तवाच्य होता है। तो सिंपल उन्होंने क्या बताया, देखिए ध्यान दीजिए। सबसे पहले कर्ता की प्रमुखता होती है, यानी कि जो पूरा सेंटेंस है उसमें सबसे ज्यादा प्रमुख जो है कर्ता है वो होगा। अर्थात क्रिया का प्रयोग, यानी कि जो उस वाक्य में क्रिया लगेगी कर्ता के लिंग वचन कारक के अनुसार होता है। यानी कि अगर मान लीजिए कर्ता हमारा स्त्रीलिंग है तो आपकी क्रिया स्त्रीलिंग है, कर्ता अगर पुल्लिंग है तो क्रिया पुल्लिंग होगी, अगर कर्ता एक वचन है तो क्रिया एक वचन होगी, कर्ता अगर बहुवचन है तो बहुवचन होगा। और हाँ, उसमें कारक मान लीजिए करण कारक है, संबंध कारक है, जो कोई भी कारक लगेगा वो सीधा संबंधित किससे रहेगा, आपका क्रिया के साथ संबंधित रहेगा। हम्म और इसका सीधा संबंध कर्ता से होता है तब कर्तवाच्य होता है। तो कोई भी सेंटेंस है उसका संबंध सीधे किससे होता है। देखिए अब यहाँ पर क्या है, एक सिंपल सेंटेंस दिया है, मोहन फल खाता है। ठीक है, एक सेंटेंस क्या दिया है, मोहन फल खाता है। अब इसमें दिया है मोहन कर्ता है, एक वचन है, पुल्लिंग है। ठीक है, ये इससे संबंधित है, कर्ता एक वचन है और पुल्लिंग है। ठीक है, ये आप देख रहे हैं मोहन, मोहन एक वचन और पुल्लिंग है, क्रिया एक वचन और पुल्लिंग है। अब आप यहाँ पर आके देखिए, मोहन फल खाता है। ठीक है, यहाँ पर दिया है मोहन, ये है। अब ये जो क्रिया है किससे संबंधित, खाता है, खाता है किससे संबंधित है, किससे संबंधित आ रहा है, ये सीधे सीधे आपका मोहन से संबंधित आ रहा है। ये फल से इसलिए संबंधित, आप तो बोलोगे कि फल भी खाता है, ठीक है, फल से अगर संबंधित होता तो फल खाया जाता, फल खाता नहीं होता, क्योंकि खाता संबंध किससे आएगा, मोहन से संबंधित, खाता मोहन है। अगर हम यहाँ बोलते कि मोहन, मोहन फल को खाता है, तो जब को लग जाता तो भी यहाँ पर चीज जो है वो खाता संबंध मोहन से होता। अब हम अगर इसका बोलें कि हम इसका संबंध फल से कराना चाहते हैं तो क्रिया का स्वरूप बदल जाएगा। क्रिया का स्वरूप कैसा बदलेगा, तब हो जाएगा मोहन, मोहन द्वारा फल खाया जाता है, इस तरीके से होता। हम तब खाता नहीं बोलते, तब हम क्या बोलते, खाया जाता है।
क्योंकि तब हमारा क्या हो जाता, तब सीधे सीधे क्रिया किससे संबंधित हो जाती, फल से संबंधित हो जाती। लेकिन यहाँ संबंधित किससे है, आपकी इस कर्ता से, जो कि एक कर्ता आ रहा है, यहाँ पे कर्ता है, कर्ता एक वचन है इसलिए यहाँ पर क्रिया भी एक वचन है। कर्ता आपका पुल्लिंग है तो यहाँ कर्ता पुल्लिंग होगा, तो सीधे सीधे जो भी आपका कर्ता है वही आपकी क्रिया भी होगी। दूसरा सेंटेंस देखिए, लड़कियां गीत गाती हैं, लड़कियां यहाँ कर्ता हैं, ठीक है, बहुवचन है, स्त्रीलिंग है, हम लोगों ने ये देखा बहुवचन है और स्त्रीलिंग है। उसी तरीके से गाती हैं, यहाँ देखिए बिंदी है तो गाती हैं, यहाँ पर भी देखिए बहुवचन है और स्त्रीलिंग भी है। आप देखिए ना, अगर लड़का होता तो लड़के गीत गाते होता, हम्म <coughs> क्या होता, लड़के गीत गाते होता, लेकिन यहाँ क्या आ रहा है, लड़कियां गीत गाती हैं, तो ये सीधे सीधे संबंध किससे, लड़कियों से आ रहा है, क्योंकि गीत से संबंधित नहीं है। गीत गाया जाता है, क्या होता है, गीत गाया जाता है, गाता नहीं होगा वहां पर। तो यहाँ पर क्या हो जाता, अगर हम गीत से संबंधित लगाते, मान लो अगर हम क्रिया को हमें गीत से संबंधित यानी कि कर्म से संबंधित करना होता तो लड़कियों द्वारा गीत गाया जाता है होता है ना, ये हो जाता। जबकि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर हमेशा क्रिया, जब हम कर्म वाच लेते हैं क्रिया हमेशा इसके साथ संबंधित रहेगी। हम्म तो ये हमारा किससे संबंधित हो जाता है, इससे। अब इसमें आपको फर्क में आपको यहाँ पर आप कर्ता कर्तवाच्य चल रहे हो, फिर अभी जब हम आपको कर्मवाच्य बताएंगे तो उसमें भी सारी चीजें क्लियर करेंगे, इन्हीं सेंटेंस को उठा के आपको वहां क्लियर करके बताऊंगी। अर्थात इन वाक्यों में क्रिया के प्रयोग का आधार इनके कर्ता है, अतः ये कर्तवाच्य है। तो समझ में आ गया। जहां आपको सिंपल है, अगर किसी भी वाक्य में कर्म दिया गया, जैसे इन दोनों ही वाक्यों में वाक्यों में कर्म मौजूद है, कहाँ पर कर्म मौजूद है, ये कर्म है, ये क्या है, फल और गीत, ये दोनों ही कर्म है, ठीक है। लेकिन क्रिया इससे संबंधित नहीं है, क्योंकि अगर हम क्रिया को फल यानी कि कर्म से संबंधित करते तो सबसे पहले तो हमें कुछ परसर्ग को जोड़ना पड़ता जहां द्वारा या से होता, और साथ ही क्रिया का स्वरूप भी बदलता, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, इसलिए ये यहाँ पर कर्तवाच्य होगा। अब है कर्तवाच्य के कुछ महत्वपूर्ण तत्व, ठीक है। अब हम कुछ महत्वपूर्ण चीजें पढ़ने के लिए जा रहे हैं। क्या है, कर्तवाच्य में अकर्मक और सकर्मक दोनों प्रकार की क्रियाओं का प्रयोग किया जाता है। कैसे प्रयोग किया जाता है? अकर्मक क्रिया भी होगी और सकर्मक क्रिया भी होगी, दोनों तरह की क्रियाएं होंगी, ठीक है। या ऐसा नहीं है कि अगर कर्मवाच्य है तो उसी में सकर्मक होगी और किसी में नहीं होगी, इसमें सकर्मक और अकर्मक दोनों तरह की क्रियाएं मौजूद रहेंगी। अब आपको फर, आ, समझ नहीं आ रहा है कि सकर्मक क्या होता है और अकर्मक क्या होता है, तो इसे भी क्लियर करती हूँ। जैसे बच्चा धीरे धीरे चलता है, ठीक है, और दूसरा सूरज आम खा रहा है, ठीक है, ये दो चीजें अकर्मक हैं। यहाँ तोता आम खा रहा है, आम खा रहा है और शालिनी बुन रही है, ये दोनों सकर्मक है। अब यहाँ पर चलिए मैं आपको बताती हूँ कैसे। जैसे यहाँ पर है बच्चा धीरे धीरे चलता है, ये आपकी क्रिया है, ये क्या है, क्रिया है। अब क्रिया से सिर्फ आपको एक प्रश्न करना है। क्या प्रश्न करना है, क्या, ठीक है, प्रश्न क्या करना है, प्रश्न करना है आपको क्या। कोई भी क्रिया है हमेशा उसके साथ क्या प्रश्न करो। क्या चलता है, क्या चलता है, बच्चा चलता नहीं है। क्या हम हमेशा किसके लिए इस्तेमाल करते हैं, हम किसके लिए इस्तेमाल करते हैं, हम हमेशा निर्जीव चीज़ों के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे, सजीव के लिए हम कौन इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम पूछते हैं क्या चलता है, क्रिया यही रहेगी जो है, क्या चलता है, तो आपको आंसर मिल रहा है ना, बच्चा चलता है, ठीक है। तो क्या तो आएगा नहीं, हम पूछेंगे कौन चलता है, तब हमें आंसर मिलता है बच्चा मिलता चलता है, लेकिन क्या चलता है ये आंसर नहीं मिल रहा, इसलिए यहाँ पर क्रिया आपकी अकर्मक। क्वेश्चन सिर्फ क्या लगाना है, और ये नहीं है कि आप सजीव निर्जीव किसी के साथ भी क्या लगा दो, हमेशा निर्जीव वस्तुओं के साथ हम क्या लगाते हैं, सजीव के साथ हम कौन लगाते हैं, ठीक है ना। तो ये अकर्मक हो गई। अब आते हैं सूरज आम खा रहा है, ये सेंटेंस गलत है, ये अकर्मक में नहीं आएगा, क्योंकि हम बोलेंगे अगर क्या खा रहा है तो आंसर हमें मिल रहा है। हम यहाँ से ये आम काट देते हैं, हम सिंपल आएंगे सूरज खा रहा है, क्वेश्चन क्या है, सूरज खा रहा है। अब इससे क्वेश्चन करिए सूरज क्या खा रहा है, आपको उत्तर मिलेगा नहीं मिलेगा उत्तर, तो उत्तर नहीं मिला, इसलिए यहाँ पर ये अकर्मक है। जहां उत्तर मिलेगा वहां सकर्मक। जैसे तोता आम खा रहा है, ठीक है, क्या दिया है, तोता आम खा रहा है, क्वेश्चन करिए तोता क्या खा रहा है, आम खा रहा है, तो हमें मिला सकर्मक है। शालिनी बुन रही है, ठीक है, तो क्या बुन रही है, आंसर नहीं मिला, तो यहाँ पर ये आपका अकर्मक हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना है। इसमें आपका एक सकर्मक एक अकर्मक है, ठीक है। जैसे यहाँ आप देख रहे थे ये आपका सकर्मक था, ये सकर्मक है, ये अकर्मक है, ये अकर्मक है। क्लियर हुआ आपको? सिंपल देखो, सकर्मक और अकर्मक की सबसे अच्छी पहचान है, एक होता है सकर्मक और एक होता है अकर्मक, ठीक है। अब यहाँ पर जो था आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये वाला जो था ये आपका अकर्मक है, ये अकर्मक से जुड़ गया, आपका ये वाला अकर्मक से जुड़ गया, जबकि ये दोनों जो हैं ये आपके सकर्मक थे, ठीक है, समझ में आया। अब यहाँ पर अकर्मक सकर्मक बता दें, जैसे हम एक ही सेंटेंस ले रही हूँ मैं, उसी से आपको मैं बता रही हूँ। यहाँ पर एक सेंटेंस हमने दिया कि एक क्वेश्चन है, सीता स्वेटर बुन रही है, ठीक है। सिंपल हमने एक जो है सेंटेंस लिया, सीता स्वेटर बुन रही है। यहाँ पर सीता बुन स्वेटर बुन रही है। अब हम सिंपल सा एक काम करते हैं, जो हमारी क्रिया है उसके साथ एक क्वेश्चन पुट करिए। यहाँ पर बुन रही क्रिया है, इसके साथ हमने क्या क्वेश्चन पूछा, क्या पूछा, क्या लगाकर, सिर्फ बुन रही के साथ, बाकी आप सेंटेंस बता दो। हमने पूछा सीता क्या बुन रही है, आपको आंसर मिला, ये आपको मिला आंसर मिल गया। तो जहां आंसर मिला वो आपका सकर्मक हो जाता है। सिंपल, आपको क्या लगाकर क्वेश्चन करना है, आपको मिल गया आंसर तो वो हो गया सकर्मक। अब अगर हम ये हटा दें, सिंपल दूसरा सेंटेंस अब हम ले लेते हैं, एक सेंटेंस और लेती हूं हम, क्या है, सीता खा रही है, ठीक है। हमने एक सेंटेंस ये लिया, यहां पर हमने इससे फिर से एक क्वेश्चन किया, रही, खा रही से हमने क्वेश्चन किया क्या, ठीक है, सीता क्या खा रही है। इस पूरे को जो सेंटेंस है इसमें हमें उत्तर मिल रहा है कि वो क्या खा रही है, हमें उत्तर नहीं मिल रहा, तो ये सेंटेंस हमारा सीधे सीधे अकर्मक हो जाता है। सकर्मक और अकर्मक, वही क्रिया के दो भेद होते हैं ना, ये जानना जरूरी है, तभी आप बाकी आगे निकाल पाओगे, नहीं तो नहीं निकाल पाओगे, है ना। तो समझ में आया, सकर्मक और अकर्मक अगर आपको पहचानना है तो सिंपल एक तरीका है कि जो भी सेंटेंस है उसमें क्या लगाकर आप एक क्वेश्चन कर लो, और अगर उस सेंटेंस में क्या का उत्तर मिल रहा है तो सकर्मक है, नहीं मिल रहा है तो वो अकर्मक है। क्लियर? जिस तरीके से यहाँ था हमारे पास में, बच्चा धीरे धीरे चलता है, चलता है के साथ जब हमने यहाँ पर क्या क्वेश्चन किया, जब हमने क्या क्वेश्चन किया तो हमें मिला क्या चलता है, हमें नहीं मिला, क्योंकि बच्चे के साथ हमें कौन लगाएंगे तब सही मिलेगा, नहीं मिला तो ये हमारा क्या हो गया, अकर्मक हो गया। दूसरा क्वेश्चन है, सूरज आम खा रहा है, हमने खा रहा है के साथ क्वेश्चन जब लगाया तो हमें उत्तर मिला क्या खा रहा है, आम खा रहा है। हमें यहाँ पर आम जो है वो उत्तर के तौर पे मिल गया, इसलिए ये हो गया सकर्मक। फिर उसके बाद तोता आम खा रहा है, जब हमने खा रहा है के साथ क्वेश्चन किया हमें उत्तर मिला क्या खा रहा है, आम खा रहा है, उत्तर मिला सकर्मक हो गया। फिर नेक्स्ट आते हैं, शालिनी बुन रही है। अब यहाँ पर शालिनी बुन रही है, हमने पूछा क्या बुन रही है, शालिनी क्या बुन रही है, उत्तर मिला नहीं मिला, तो ये सीधे सीधे हमारा अकर्मक हो गया। समझ में आया? सिंपल सा एक फंडा है कि आपको सिर्फ क्वेश्चन करना है क्या लगाकर, जो भी क्रिया है आपको तुरंत उत्तर मिलेगा। इस तरह आपको देखेंगे कि कर्तवाच्य में सकर्मक और अकर्मक दोनों ही प्रकार की क्रियाएं होती हैं।
ठीक है, अब चलिए ये तो हमने बता दिया क्या सकर्मक है क्या अकर्मक है। अब हम आ जाते हैं कि हम तो कर्तवाच्य देख रहे थे, सकर्मक कर्मक भाई हमने समझाना जरूरी है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, बच्चा धीरे धीरे चलता है। अब यहाँ पर कर्ता क्या है, बच्चा। ठीक है, कर्ता कौन है, बच्चा। क्रिया किससे संबंधित है, क्रिया संबंधित चलता है से आ रही, चलता है किससे संबंधित है, क्रिया देखो किससे संबंधित है, बच्चा से संबंधित है या धीरे धीरे से संबंधित है, बच्चा से संबंधित है, है ना। क्योंकि अगर अब सिंपल यहाँ पर मैं बताती हूँ, अगर क्रिया, अब ये आप कैसे पता करोगे कि मैं, अब एक ही क्वेश्चन ये भी है कि हम कैसे पता करें कि क्रिया जो है वो कर्ता से संबंधित ही है, किसी और से संबंधित नहीं। सिंपल एक तरीका है, आपने ये देखा ना बच्चा धीरे धीरे चलता है, सिंपल इसका एक बदल दो, ठीक है, हम यहाँ पर एक सिर्फ कर्ता बदल दो, कर्ता बदल के देखो, लड़की धीरे धीरे चलती है, ठीक है, एक और निकाल लो। अब यहाँ पर बच्चा था, इसको कर दो बच्चे, बच्चे धीरे धीरे चलते हैं। देखो बदला, क्रिया को ध्यान देना, हमने क्या बोला, क्रिया, बच्चा धीरे धीरे चलता है, लड़की धीरे धीरे चलती है, बच्चे धीरे धीरे चलते हैं। जब हमने लिंग बदला क्रिया बदल गई, ठीक है, जब हमने वचन बदला क्रिया बदल गई। तो इससे हमें समझ में आया कि ये जो संबंध है किससे रख रहा है, क्रिया। क्रिया जो है वो कर्ता से संबंधित है। जब भी आप कंफ्यूजन हो, जब भी आपको कंफ्यूजन हो, सिंपल आपको लिखना जरूरत नहीं है, वहां पे आप क्या करना, जैसे वहां बच्चा है, कर्ता कोई भी आपको पता करना है, तो कर्ता कोई भी है, अगर आपको ये पता करना है कि इसमें क्या हो सकता है, कर्मवाच्य हो सकता है, कर्तवाच्य हो सकता है या भाववाच्य हो सकता है। सिंपल आपको करना क्या है, जो कोई भी कर्ता होगा, जैसे यहाँ बच्चा था, हम मान लो बोल लें कि पिताजी धीरे धीरे चलते हैं, ठीक है, अब पिताजी की जगह हम लगा लेंगे माताजी, तो क्या होगा, माता धीरे धीरे चलती हैं, माताजी धीरे धीरे चलती हैं। जहां क्रिया बदल रही है, अगर हम कर्ता के लिंग या वचन को बदलते हैं तो वहां क्रिया किससे संबंधित है, आपकी कर्ता से संबंधित है। क्लियर? उसी तरीके से अब आप नीचे भी देख लो, नीचे भी हम इसको चेंज करके आपको बता देते हैं। जैसे हम यहाँ बोल रहे हैं सूरज आम खा रहा है, ठीक है, सूरज आम खा रहा है, क्रिया हमारी खा रहा है। अब आपको पता करना है कि इसमें क्या है, तो हम सूरज की जगह कुछ और चेंज कर देते हैं, हम बोल देते हैं ज्योति आम खा रही है, हमने क्या लिख दिया, ज्योति आम खा रही है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे खा रहा है क्योंकि सूरज पुल्लिंग है, इसलिए आप यहाँ से संबंधित है ये इससे, ठीक है। लेकिन जब हमने यहाँ पर लिंग बदला, जैसे ही हमने ज्योति के साथ लिंग बदला तो यहाँ पर खा रही आ गया, देखो है ना, रहा से रही आ गया। सिंपल समझ में आया। अगर कर्ता से संबंधित है तो कर्ता का जैसे ही लिंग और वचन आप बदलोगे वैसे ही स्वतः ही क्रिया का लिंग और वचन बदल जाएगा। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि क्रिया किससे संबंधित है, कर्ता से संबंधित है और वहां पर कर्तवाच्य होगा। क्लियर? कर्ता के अपनी सामर्थ्य या क्षमता दर्शाने के लिए सकारात्मक वाक्यों में क्रिया के साथ सहायक क्रिया के विभिन्न रूपों का प्रयोग किया जाता है। यानी कि कर्ता जो है, या जो जैसे हम हैं कर्ता हैं, हम अपना सामर्थ्य अगर दिखलाना चाहते हैं तो सकारात्मक यानी कि पॉजिटिव जो सेंटेंसेस होते हैं उसमें क्रिया के साथ हमेशा सहायक क्रियाएं लगती हैं। कैसे लगती हैं, चलिए देखिए। मैं फ्रेंच पढ़ लिख सकता हूँ, ठीक है। अब इसमें आप बताइए क्रिया क्या है, ठीक है। सबसे पहले आप देख रहे हो यहाँ पर पढ़ लिख, पढ़ लिख जो है ये क्या है, क्रिया है, ठीक है। ये पढ़ लिख हमारी क्रिया आ रही है, हमने यहाँ पर लिख दिया ये है क्रिया, ठीक। अब यहाँ पर इसके साथ ये सकता हूं जो लगा हुआ है ये क्या है, आपकी सहायक क्रिया, ठीक है। क्या है, सहायक क्रिया। देखिए हम्म तो हमेशा यहां पर मैं जो है, ध्यान रखना, मैं मैं पढ़ लिख सकता हूं या श्यामा पढ़ लिख सकती है, तो आप जो मेन जो क्रियाएं होती हैं, जैसे अभी हमने देखा था क्या था आपका, तोता आम खा रहा है, ठीक है। अगर हम बोल दें मैना आम खा रही है, जो मेन आपकी क्रिया है उसमें बदलाव नहीं होता, वो हमेशा किसमें होता है, सहायक क्रियाओं में बदलाव होता है। कैसे आप देखिए, जैसे यहाँ पर हमने आपको बताया, जैसे अभी हमने देखा था तोता आम खा रहा है, एक सेंटेंस हमने देखा था तोता आम खा रहा है, ठीक है, ये हमने एक सेंटेंस देखा था। इसी के नीचे हम बोल दें कि मैना आम खा रही है। तो आप क्या देख रहे हैं, इसमें जो मेन आपकी क्रिया है वो क्रिया क्या है, जो मेन क्रिया है वो है खा। क्रिया क्या है, खा। रहा है और रही है, ये हमारी सहायक क्रियाएं हैं। बदलाव हमेशा किसमें होगा, सहायक क्रियाओं में बदलाव होगा। जैसे देखिए यहाँ पर मैं फ्रेंच पढ़ लिख सकता हूँ, पढ़ लिख हमारी क्रिया थी, लेकिन यहाँ पर सकता हूँ सहायक क्रिया है। अगर मान लो मैं की जगह हम बोल दें कि रूपाली, मेरा नाम रूपाली है, तो मैंने क्या बोला, रूपाली फ्रेंच पढ़ लिख सकती है, तो पढ़ लिख में चेंज नहीं आया, चेंज किस में आया, सहायक क्रियाओं में चेंज आएगा। हम्म, किस में आता है, सहायक क्रियाओं में चेंज आता है। नेक्स्ट देखिए, यह कलाकार फिल्मी गीतों के अलावा लोकगीत भी गा सकता है। तो अब यहाँ पर देखिए क्या है, ये देखिए गा जो है आपका ये क्रिया है और सकता है वो हमारी क्या है, सहायक क्रिया है। गा हमारी मुख्य क्रिया है और सकता है हमारी जो है सहायक क्रिया आएगी। अब अगर हम यहाँ चेंज कर दें, यह कलाकार की जगह हम यहाँ पर किसी का नाम रख दें, जैसे लता मंगेशकर फिल्मी गीतों के अलावा लोकगीत भी गा सकती हैं। आएगा चेंज, आया कि नहीं आया? सकता का सकती हो गया। तो चेंजेस किस में आएंगे, सहायक क्रिया में चेंजेस आएंगे हमेशा। मेन जो हमारी क्रिया होती है उसमें किसी तरह का कोई चेंज नहीं आता है। हम्म, ऐसा सुंदर स्वेटर सुमन ही बना सकती है। अब यहाँ पर देखिए क्या है, सुमन ही बना सकती है, तो बना सकती है हमारा क्या है, क्रिया है। बना हमारा मुख्य क्रिया है और शक्ति हमारा सहायक क्रिया। अगर यहाँ पर आप चेंज कर दो, ऐसा सुंदर स्वेटर आप लिख दो सौरभ ही बना सकता है। हम क्या लिख देंगे, सौरभ ही बना सकता है। तो बना का बना ही रहेगा, लेकिन शक्ति का सकता हो जाएगा। समझ में आया? वही चीज यहाँ बता रहे हैं, सहायक क्रिया के विभिन्न रूपों का प्रयोग किया जाता है। हमेशा सहायक क्रियाओं में बदलाव होता है, मुख्य क्रिया अपनी जगह रहती है और बदलाव किसमें होता है, सहायक क्रियाओं में बदलाव होता है। जैसे यही मजदूर इस भारी पत्थर को हटा सकता है। अब यही मजदूर कि हम बोल दें कि यही औरत, यही औरत इस भारी पत्थर को हटा सकती है, तो हटाना जो है वो हमारी मुख्य क्रिया है और सकता या शक्ति जो है ये सहायक क्रिया में हो जाएगा। तो बदलाव किस में आ रहा है हमारा, हमेशा सहायक क्रिया में ही बदलाव होगा, वरना और ऐसे बदलाव नहीं होता है। हम्म, कर्तवाच्य के वाक्यों को कर्मवाच्य और भाववाच्य में बदला जा सकता है। अब देखिए सीधी सी बात है, vachya परिवर्तन भी अभी आपको आगे करने ही करने हैं। तो vachya परिवर्तन जो हम करेंगे उससे पहले हम आपको बता दें कि कर्तवाच्य एक ऐसा vachya है जिसके वाक्य आप कर्मवाच्य में भी बदल सकते हो और भाववाच्य में भी बदल सकते हो, दोनों वाच्यों में बदले जा सकते हैं। कर्तवाच्य में कर्ता की असमर्थता दर्शाने के लिए ना एवं नहीं के साथ सहायक क्रिया के विभिन्न रूपों का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए कर्तवाच्य में कुछ निगेटिव सेंटेंस भी होंगे, ठीक है, हमेशा नहीं कि पॉजिटिव सेंटेंस हो, मतलब जिसमें हम बोलेंगे कि नहीं हमें नहीं करना है या हमें नहीं जाना है, हमें नहीं खाना है, ये सभी हमारे क्या होंगे, निगेटिव सेंटेंसेस होंगे, यानी कि नकारात्मक, जिसमें इन्होंने दिया है कि हम क्या असमर्थता दर्शाएंगे। अभी तो हम समर्थता दर्शा रहे थे तो हमने देखा था, अब हम क्या है असमर्थता दर्शाएंगे, तो उसमें क्रिया के साथ ना एवं नहीं के साथ सहायक क्रियाएं लगती हैं, ठीक है। कैसे लगती हैं देखिए, मैं चीनी भाषा नहीं लिख सकता, ठीक है, सिंपल आप देखो यहाँ पर दिया। अब मैं आपको बताती हूँ यहाँ पर क्या दिया गया है आपकी, ये क्या है, क्रिया है, लिख क्या है, ये हमेशा क्रिया है, हमने आपको बताया ये हमारी क्रिया यानी कि मुख्य क्रिया है, ये हमारी मुख्य क्रिया है, सकता है हमारी सहायक क्रिया है। अब उन्होंने हमसे क्या बोला कि हमें क्या दिखानी है, असमर्थता दिखानी है, तो उसके लिए हमने लगा दिया नहीं, ठीक है। अभी मैंने क्या बताया था, मैं, क्या कहते हैं, मैं फ्रेंच भाषा पढ़ लिख सकती हूँ, ठीक है, मैंने ये बताया मैं फ्रेंच भाषा पढ़ लिख सकती हूँ। अब अगर मैं ये बोलूँ कि मुझे तो आती नहीं, सही लिटरली मुझे फ्रेंच भाषा नहीं आती, तो अगर हम यहाँ बोलें तो क्या बोलेंगे हम, मैं फ्रेंच भाषा पढ़ लिख नहीं सकती हूँ। अब दूसरे पे आ जाइए, यह मोटा आदमी तेज नहीं दौड़ सकता, तो जाहिर सी बात है असमर्थता व्यक्त करने के लिए हमें नहीं या ना जैसे शब्दों को लगाना पड़ेगा, और ये हमेशा क्रिया के आसपास ही लगते हैं। क्यों? क्योंकि भाई हम क्रिया ही तो बताएंगे ना कि हम ये क्रिया काम नहीं कर सकते, हम गा नहीं सकते, दौड़ नहीं सकते, उठ नहीं सकते, बैठ नहीं सकते, तो ये सभी क्या हैं, आपकी क्रियाएं हैं। क्रिया ही हमें बतानी पड़ेगी कि भाई हम असमर्थ हैं इसको करने में। तो वही देखिए क्या है, यह मोटा आदमी तेज नहीं दौड़ सकता, तो यहाँ पर दौड़ आपकी क्या हो गई, ये मुख्य क्रिया हो गई, सकता है हमारी यहाँ पर सहायक क्रिया हो गई, और नहीं हमने क्या लगा दिया, ये असमर्थता व्यक्त करने के लिए लगा दिया। ये चीज़ कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए आपको, पहली चीज़ तो ये है, क्योंकि नहीं जैसा जहाँ असमर्थता है, जब हम भाववाच्य में बदलते हैं तो उस समय इस असमर्थता वाले शब्द को, अभी तो सिंपल सेंटेंस बन रहे हैं कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन जब हम भाववाच्य में इसे तब्दील करेंगे तब हमें दिक्कत आएगी, तब हमें इसी चीज़ को समझना पड़ेगा, ठीक है।
क्योंकि तब ये नहीं तक तो आएगा, फिर नहीं दौड़ा जा, नहीं दौड़, नहीं दौड़ा जा सकता, नहीं नहीं दौड़ा जाएगा, ठीक है। इस तरीके के शब्द बनेंगे, मतलब क्रियाओं में चेंज होगा, ध्यान रखना। बच्चे आज खेलने बाहर नहीं जा सकते, तो अब यहाँ पर खेलने के साथ क्या हमने, ये खेलना हमारा मुख्य क्रिया है, नहीं असमर्थता है, जा सकते हमारा यहाँ पर हो गया, ठीक है। ये जा हमारा जो है ये भी एक मुख्य क्रिया में आएगा, ठीक है। अब एक चीज और बताएं, कर्तवाच्य हो, कर्मवाच्य हो, भाववाच्य हो, तीनों में आपकी बदलेंगी क्या, सहायक क्रियाएं बदलेंगी, मुख्य क्रिया में बदलाव नहीं आएगा, ध्यान रखना। ना कर्ता में आएगा ना कर्म में आएगा, बदलाव सिर्फ सहायक क्रियाओं में आएगा, ठीक है। फिर उसी तरीके देखिए क्या है, मोहन यह सवाल हल नहीं कर सकता, तो कर हमारी मुख्य है और ये हमारा सहायक क्रिया है और नहीं हमने असमर्थता के लिए व्यक्त कर दिया। तो अभी तक आपको ये समझ में आ गया होगा कि कर्तवाच्य में क्रिया हमेशा हमारी कर्ता से अटैच रहेगी। अगर आपको इसे पता करना है तो कर्ता के वचन या लिंग में आप बदलाव कर दो, सीधे आप उससे सेंटेंस बनाओगे तो देखोगे कि क्रिया में अगर बदलाव हो रहा है तो इसका मतलब वो कर्तवाच्य है। अभी जब हम vachya परिवर्तन करेंगे ना तब आप इस चीज़ को समझ जाओगे अच्छे से। अब हम आ गए कर्मवाच्य पे। किस पे आ गए? कर्मवाच्य। कर्तवाच्य में तो हमने कहा देखा कि क्रिया हमारी कर्ता से संबंधित थी, लेकिन अब क्रिया किससे संबंधित होगी? अब क्रिया संबंधित होगी कर्म से। हम्म? और कर्मवाच्य में हमेशा वाक्य सकर्मक रहेगा, ठीक है। अगर कोई वाक्य अकर्मक है तो वो सकर्मक में तब्दील नहीं हो सकता, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या है। जिस वाक्य में कर्म की प्रधानता होती है तथा क्रिया का प्रयोग कर्म के लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार हो और कर्ता की स्थिति में स्वयं कर्म हो होता है, वहां कर्मवाच्य होता है। यानी कि कर्ता की जगह भी सिर्फ कर्म ही होगा, यानी कि पूरे सेंटेंस में कर्म को महत्ता दी जाएगी और क्रिया का बदलाव किससे होगा? कर्म के अकॉर्डिंग होगा, ठीक है। ज्यादा कुछ पचड़े में नहीं पड़ो, मैं सिंपल सा एक चीज बता देती हूँ, इसमें फिर तुम सहायक क्रियाओं पर ही ध्यान देना, ठीक है, अपने आप समझ में आएगा आपको। और इसकी एक सबसे अच्छी पहचान है कि इसमें हमेशा कुछ शब्द लगे होते हैं, वो भी हम बताते हैं। यह कहानी मेरे द्वारा लिखी गई। अब यहाँ पर जो है द्वारा जैसा शब्द लगा होगा, यहाँ पर जो मेन जो लगता है जब हमें कर्म प्रधान करना हो, से या द्वारा, ठीक है, द्वारा या के द्वारा जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है।
ठीक है, समझ में आया? तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये कहानी मेरे द्वारा लिखी गई। यहाँ पर देखिए हमने द्वारा शब्द लगाया है, लगाया है। अब ये क्या बता रहा है, यह कहानी एक कर्म, ये कर्म है, एक वचन है, स्त्रीलिंग है। फिर मेरे जो है वो कर्ता है, पुरलिंग है, मेरे द्वारा लिखी गई तो ये पुरलिंग है। फिर उसके बाद आइए यहाँ लिखी गई, ये एक वचन है, स्त्रीलिंग है। ठीक है, अब आप बोलोगे कि हमें कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर कर्म से संबंधित है, तो आपको ये तो समझ में आ रहा है कि कहानी एक कर्म है, कहानी क्या है, कर्म है। अब सिंपल जहाँ कर्ता है उसका लिंग बदल दो। ठीक है, अब यहाँ पर आपको मेरे से नहीं पता चल रहा कि ये स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, तो इस कंडीशन में इस जगह पर आप किसी, अब जैसे यहाँ पर क्रिया आपकी लिखी है तो ये स्त्रीलिंग हो सकती है, लिखी है तो स्त्रीलिंग है। अब इसकी जगह किसी पुल्लिंग को रख दो। ठीक है, अब यहाँ पर लिख दो मेरे के नहीं राम लिख दो, ये कहानी राम के द्वारा लिखी गई। ठीक है, क्योंकि हमने बताया था ना द्वारा या के द्वारा आएगा। अब यहाँ रे के साथ ए लगा हुआ है इसलिए हमें यहाँ पर देने की जरूरत नहीं पड़ी। तो क्या है, यह कहानी राम के द्वारा लिखी गई। अगर राम के साथ कनेक्टेड होता हमारी क्रिया तो यहाँ पर क्या होता, लिंग पुल्लिंग होती, लेकिन लिंग तो यहाँ पर स्त्रीलिंग है। तो सीधे सीधे आपको किससे डिपेंड समझ में आया, ये कहानी से समझ में आया। अब आप ये बोलोगे कि अगर मान लीजिए यहाँ तो सिंपल दिया हुआ है कि ये कर्म है, अब किसी सेंटेंस में अगर हमें कर्म को खोजना हो तो हम क्या करें, हमने आपको अभी बताया था कर्म अगर आपको खोजना है तो किसी भी सेंटेंस में आपको क्या लगाकर क्वेश्चन करना है। ठीक है, आपको पता चल जाएगा कि वो वाक्य सकर्मक है या अकर्मक है। सिंपल लिखो, मेरे द्वारा क्या लिखी गई, आप क्वेश्चन करो मेरे द्वारा क्या लिखी गई, आंसर मिला कहानी लिखी गई, तो ये सकर्मक है। ठीक है ना, आंसर मिल रहा है तो सकर्मक, और आंसर में जो भी आंसर मिलेगा वही आपका कर्म होगा। ठीक है, जो आंसर मिल रहा है वही आपका कर्म होता है। तो ये आपको समझ में आ गया कि यहाँ पर जो ये क्रिया है, क्रिया किससे संबंधित है, कहानी से संबंधित है, ये कर्ता से संबंधित नहीं है। तो किससे संबंधित, इसलिए सीधे सीधे ये कर्मवाच्य हो गया। अब मान लीजिए, अब इसमें एक चेंजेस और हम कर लेते हैं। कहानी चूंकि स्त्रीलिंग है इसलिए आपकी जो क्रिया है वो स्त्रीलिंग है। अब इसकी जगह आप कुछ लिख लो, कुछ भी ले लो, जैसे निबंध है, <coughs> निबंध क्या आता है, उसके साथ क्रिया पुल्लिंग लिखती है। अब लिखो यह निबंध मेरे द्वारा लिखा गया आएगा। ठीक है ना, यह निबंध मेरे द्वारा लिखा गया। देखो निबंध और कहानी में चेंज करने से आपकी क्रिया में बदलाव आ रहा है।
तो सिंपल ये किससे कनेक्टेड है? कर्म से कनेक्टेड है। हम्म, चलिए अब एक और हम देख लेते हैं। मालिन द्वारा हार बनाया गया। मालिन करता है, हार जो है वो कर्म है, बनाया गया। सबसे पहले जैसे कोई सेंटेंस यहाँ तो दिया हुआ है, हम कह रहे हैं अगर कोई भी सेंटेंस आपको पता करना है कि इसमें कर्म है, इसमें कर्म क्या होगा, तो आपको सिंपल इस सेंटेंस के साथ क्या करना है, आपको एक क्वेश्चन पूछना है। क्या क्वेश्चन पूछना है? क्या लगा के, लिंग आपकी क्रिया के साथ। क्या बनाया गया, क्या बनाया गया, आंसर आया हार बनाया गया। तो ये हार आपका क्या हो गया, हार आपका कर्म हो गया। सिंपल। अब आपको पता करना है दूसरी चीज, सबसे पहले तो किसी भी सेंटेंस में हम कर्म पता कर लेंगे। हम्म, अब दूसरी चीज हमारे पास में क्या आती है कि क्रिया किससे संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ मालिन क्या है, ये स्त्रीलिंग है, जबकि यहाँ पे जाता है, तो यानी कि ये कर्ता से संबंधित नहीं आ रही है। अब हम हार की जगह कोई भी रख दो, ठीक है, हम क्या लिखेंगे, मालाएं बनाई जाती हैं, जाती हैं हो गया, एक तो स्त्रीलिंग हो गया और दूसरा है बहुवचन हो गया। तो सिंपल सिंपल यहाँ क्रिया किससे संबंधित हो गई, ये हार से संबंधित हो गई, तो यहाँ कर्मवाच्य। हम्म, उपर्युक्त वाक्यों में क्रिया का प्रयोग कर्ता के अनुसार ना होकर इनके कर्म के अनुसार हुआ है, अतः ये कर्मवाच्य है। तो ठीक है, मैंने आपको बताया ना, अभी मैंने कर्ता से भी क्रिया को संबंधित करना बताया आपको, और अब कर्म से संबंधित करना भी बता दिया। अब आते हैं अन्य उदाहरण। चलिए अब ये कुछ अन्य उदाहरण आए हैं, इनमें हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम पता करेंगे कर्म क्या है। कर्म पता करके हम उसको अंडरलाइन करेंगे, फिर उसके बाद हम ये देखेंगे कि क्रिया किससे संबंधित है। तो अब हमको ये पता ही नहीं है ये vachya कौन से हैं, ठीक है। देखिए कर्मवाच्य की सबसे जो अच्छी पहचान होती है, मैं आपको बता दूं, उसमें द्वारा या के द्वारा या से लगा होता है। देखिए यहाँ के द्वारा, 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 तो ये तो देख के आप तुरंत समझ जाओगे कि ये कर्मवाच्य है। लेकिन हम कह रहे हैं तब भी छोड़ दो, ठीक है, ये ये पहचान छोड़ दो, लेकिन अगर हमको पता करना है तो हम कैसे करेंगे, तो उसमें के लिए हमको सबसे पहले जो पता करना है, कई चीज़ें पता करनी किसी भी वाक्य में। अब हमें नहीं पता है कि ये कर्तवाच्य है, कर्मवाच्य है या भाववाच्य, सिंपल हमको नहीं पता है। तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम कर्ता की खोज करेंगे। कर्ता कौन है, मोहन के द्वारा लेख लिखा जाता है। तो कौन लेख कौन करता है, कौन काम कर रहा है, ये मोहन। मोहन कौन है, हमारा कर्ता है, ठीक है। हम एक एक करके सॉर्ट आउट करते हैं। फिर क्या है, अब आपको नहीं पता कर्म, हमें नहीं पता कि कर्म क्या है, तो अब मैंने क्या बताया था आपको, सिंपल क्रिया के साथ आपको एक प्रश्न करना है, क्या क्या लिखा जाता है, आंसर मिल रहा है लेख, तो लेख हमारा क्या हो गया, ये हमारा कर्म हो गया।
ठीक है, लिखा हमारा क्या हो गया? लिखा हमारा हो गया मुख्य क्रिया। सब कुछ हम निकाल के आपको बता रहे हैं ताकि आपको जब आप काम करो तो आपको परेशानी नहीं हो। ठीक है, जाता है आपका क्या हो गया? सहायक क्रिया हो गया, सहायक क्रिया। अब हमें पता करना है कि ये vachya कौन सा है। वाक्य में हमने कर्ता पता लिया, कर्म पता कर लिया, मुख्य क्रिया, सहायक क्रिया सब पता कर लिया। अब हमने आपको क्या बताया था कि जो भी बदलाव होता है वो सिर्फ सहायक क्रियाओं में बदलाव होता है, चाहे कर्ता हो, कर्म हो या भाव हो, सिर्फ सहायक क्रियाओं में बदलाव होगा। अब यहाँ पर आपको पता करना है जो लिखा जाता है ये किससे संबंधित है, मोहन से या लेख से। अब मोहन भी पुल्लिंग है, क्रिया भी पुल्लिंग है, लेख भी पुल्लिंग है। इस कंडीशन में हमें नहीं पता कि ये कर्ता से संबंधित है या कर्म से। तो फिर अब हम क्या करें, अब हम कर्ता को बदल देते हैं। ठीक है, कर्ता को हम स्त्रीलिंग कर देते हैं, कर्ता भी पुल्लिंग है, इसको स्त्रीलिंग करो। अब मोहन की जगह ले आओ वैशाली। ठीक है, वैशाली लड़की का नाम होता है, वैशाली। वैशाली के द्वारा लेख लिखा जाता है। अरे यहाँ तो क्रिया में चेंज ही नहीं आया, आया चेंज? बिल्कुल भी चेंज नहीं आया। तो इसका मतलब क्रिया हमारी कर्ता से संबंधित है ही नहीं। तो अब अगर कर्ता से संबंधित नहीं है तो फिर कर्म से संबंधित होगी। तो चलो कर्म के साथ अटैच करके देखते हैं। अब यहाँ पर लेख लिखा जाता है, ठीक है, सही लग रहा है हमें, लेकिन हम कैसे कंफर्म करें कि ये कर्म के साथ है? तो लेख की जगह कोई भी स्त्रीलिंग चीज ले आओ, स्त्रीलिंग जो विधा होती हो, जैसे कहानी है, कहानी लिखी जाती है तो स्त्रीलिंग होती है, होती है ना। तो चलो मोहन के द्वारा कहानी लिखी जाती है, आया चेंज। जब हमने कर्म के लिंग में चेंज किया तो क्रिया और सहायक क्रिया जो है बदल गई, बदली कि नहीं बदली? तो इस तरीके से हमने क्या पता किया कि यहाँ पर क्रिया कर्म से संबंधित है, इसलिए यहाँ पर क्या होगा आपका कर्मवाच्य है। कौन सा है? कर्मवाच्य है। ठीक, अब उसी तरह दूसरे में आइए, हलवाई द्वारा मिठाइयाँ बनाई जाती हैं। तो ये तो बहुत आसान है, आप यहाँ पर देख रहे हो हलवाई एक वचन में है, मिठाइयाँ बहुवचन में है। ठीक है, अब चलो ठीक है, पहला बेसिक में आ जाती हूँ मैं कि हमें नहीं पता यहाँ पर क्या कहते हैं कर्ता कौन है, तो कर्ता तो हमारा हलवाई है क्योंकि वो मिठाई बना रहा है। फिर दूसरा हमें नहीं पता कर्म क्या बनाई जाती है, मिठाइयाँ बनाई जाती हैं। तो क्या लगाकर जब हमने क्वेश्चन किया तो हमें आंसर मिला मिठाइयाँ, तो ये शब्द हमारा कर्म हो गया। हम्म, अब क्रिया किससे संबंधित है? मिठाइयाँ बहुवचन में है, हलवाई एक वचन में है और क्रिया हमारी बहुवचन में। देखो है लिखा हुआ ना, है, तो यहाँ पर ये किससे संबंधित हो गई? ये हमारी संबंधित हो गई मिठाइयाँ से, तो ये भी हमारा क्या है? कर्मवाच्य ही है। ठीक है, नेक्स्ट आइए, चित्रकार द्वारा चित्र बनाया जाता है। चित्रकार हमारा काम कर रहा है इसलिए करता है। अब कर्म पता करनी है, सिंपल बनाया जाता है, ऐसे क्वेश्चन कीजिए, क्या बनाया जाता है? चित्र बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? चित्र बनाया जाता है, तो ये हो गया कर्म। बनाया जाता है, अब चित्रकार भी पुल्लिंग है, चित्र भी पुल्लिंग है और क्रिया भी पुल्लिंग है, तो इस कंडीशन में हम क्या करें? तो हम एक चीज का लिंग बदल देते हैं, किसी भी चीज का लिंग बदल दो, कर्ता का बदल दो या कर्म का बदल दो। चलो हम कर्ता का बदल देते हैं, हम बोल दे देते हैं वैशाली द्वारा चित्र बनाया जाता है, तो लिंग में तो बदलाव नहीं आया, यानी कि लिंग हमारा कर्ता से संबंधित नहीं आ रहा, क्रिया हमारी जो है वो कर्ता से संबंधित नहीं है, क्योंकि हमने अभी कर्ता को बदला, हमने स्त्रीलिंग कर दिया। अब यहाँ चित्र की जगह कुछ और बन लो, तो अब यहाँ पर चित्र हिंदी में हो गया, इंग्लिश में कर दो पेंटिंग, पेंटिंग स्त्रीलिंग में आता है। ठीक है, आप ठीक है, यहाँ पे लिखो चित्रकार द्वारा पेंटिंग बनाई जाती है, आ गया चेंज, तो यानी कि ये किससे संबंधित है? कर्म से संबंधित है, ये हो गया कर्म vachya. नेक्स्ट देखिए, रूपाली द्वारा कढ़ाई की जाती है। देखिए मैं आ गई, रूपाली, रूपाली स्त्रीलिंग है, ठीक है, कर्म क्या है? क्या की जाती है? कढ़ाई की जाती है, तो ये हो गया कर्म। हम्म, अब कैसे आप पता करोगे कर्म? क्योंकि कढ़ाई स्त्रीलिंग, रूपाली स्त्रीलिंग और आपका यहाँ पर क्रिया भी स्त्रीलिंग। चलो कोई बात नहीं, रूपाली की जगह किसी और को ले आओ, किसी और का नाम ले आओ। अमित द्वारा कढ़ाई की जाती है, तो अमित तो पुल्लिंग है, लेकिन यहाँ तो स्त्रीलिंग आ गया जाती है, तो जाहिर सी बात है ये जो जाती है क्रिया, ये कर्म से संबंधित है और ये हो गया हमारा कर्मवाच्य। तो समझ गए कर्मवाच्य की पहचान कैसे करोगे? सिंपल, क्रिया को संबंध दिखाने के लिए हमें बताना पड़ेगा, और संबंध दिखाने के लिए सिंपल सच आपको जो काम करना है, कर्ता का लिंग बदलो, कर्म का लिंग बदलो, जिससे भी आपकी क्रिया इफेक्टिव होगी वही आपका vachya होगा। ये पहचानने का बेसिक तरीका है। हम्म? कर्मवाच्य के कुछ महत्वपूर्ण तत्व क्या है देखिए, कर्मवाच्य में कर्म उपस्थित रहता है, बात सही है। कर्मवाच्य में हमेशा जो है वाक्य सकर्मक रहेंगे, क्योंकि बिना कर्म के तो हम कर्मवाच्य बना ही नहीं सकते। और क्रिया सकर्मक होती है, हमेशा सकर्मक होती है। कर्मवाच्य में वाक्यों में प्रायः जा का रूप लगाया जाता है, जा, ठीक है। अब आप यहाँ पर जा का रूप देख लो, ठीक है, जाता है, जाती है, जाता है, जाती है, ठीक है, कोई भी होगा हमेशा जा का रूप जरूर निकलेगा। जैसे आप यहाँ देख रहे हो, दादाजी अखबार पढ़ते हैं, बहुत अच्छा एग्जाम्पल आया है, यहाँ पर हम आपको समझाते हैं। चलिए, दादाजी यहाँ पर काम कर रहे हैं तो ये करता है, क्या है ये? करता है। अखबार पढ़ते हैं तो क्या पढ़ते हैं? अखबार। तो यहाँ पर ये हो गया हमारा कर्म, ये क्या है? कर्म। अखबार हमारा कर्म है, दादाजी करता है, पढ़ते हैं हमारा क्रिया है। ओके, तो अब दूसरा हमारे पास आ रहा है, दादाजी द्वारा अखबार पढ़ा जाता है। इसमें भी दादाजी करता है, अखबार कर्म है, पढ़ा जाता है क्रिया है। ठीक है, ओके, सिंपल सा देखना। अब यहाँ पर हमने क्या बोला, दादाजी पढ़ते हैं। हम हमेशा जो बड़ों के लिए बहुवचन शब्द लगाते हैं, ठीक है, आदर, आदर प्रकट करने के लिए हमेशा बहुवचन लगाते हैं। ये तो आपको बेसिक रूल जो है वो लिंग का पता होगा। कोई भी होगा, दादी जी भी होंगी तो पढ़ती हैं होगा, और अगर दादाजी हैं तो पढ़ते हैं। अब यहाँ पर हमको पता करना है कि ये जो क्रिया है किससे संबंधित है, अखबार से कि दादाजी से। तो सिंपल, दादाजी को हम बदल देते हैं, ठीक है, दादाजी को हम दादी जी कर देते हैं। दादी जी अखबार पढ़ती हैं, तो यहाँ पर पढ़ते की जगह पढ़ती है, तो ये कनेक्टेड हो गया दादाजी से। तो यहाँ पर ये इससे कनेक्टेड होने के कारण यहाँ पर आ गया आपका कर्तवाच्य, ठीक है, यहाँ आपका आ गया कर्तवाच्य। अब उसी तरह यहाँ पर आ जाइए, पुजारी पूजा करता है। अब करता है किससे संबंधित है? अब पुजारी की जगह हम लिख दें पुजारिन, पुजारिन पूजा करती है, तो करती हो जाए, इसका मतलब लिंग इससे संबंधित है, और ये हो गया कर्तवाच्य, ये भी कर्तवाच्य हो गया। अब सेम देखिए सेंटेंस वही है, हमने यहाँ पर जो कर्मवाच्य में द्वारा लगाया जाता है, दोनों में द्वारा लगाया, द्वारा अच्छा लगाया क्यों जाता है हम आपको बता दें। कोई भी अगर सेंटेंस है उसकी क्रिया को अगर हमें कर्म पे डिपेंड करना है तो हमें द्वारा या से शब्दों का प्रयोग करना पड़ता है। ये तो हम वाक्य के हिसाब से डिसाइड करते हैं कि यहाँ पे द्वारा लगेगा या यहाँ पर से लगेगा। ये डिसाइड हम कैसे करते हैं, हम वाक्य के अकॉर्डिंग करते हैं। अगर से लगाकर सही पढ़ते हैं आ रहा है तो हम से लगा देते हैं, अगर द्वारा लगा के सही आता है तो हम द्वारा लगा देते हैं। हाँ, जैसे यहाँ है दादाजी द्वारा अखबार पढ़ा जाता है, सिंपल है। अब यहाँ पर हम सभी को पता है दादाजी करता है, अखबार हमारा कर्म है, पढ़ा जाता है क्रिया है। अब पढ़ा जाता है किससे कनेक्टेड है, अखबार से या दादाजी से, यानी कि कर्ता से या कर्म से। तो सिंपल है, फिर से वही करेंगे, दादी जी द्वारा अखबार पढ़ा जाता है।
तो लिंग में तो कोई बदलाव नहीं, क्रिया में तो कोई बदलाव आया ही नहीं, जबकि हमने यहाँ करता, वहाँ पर हमने किया था तो हमने देखा कि वहाँ पर जो है क्रिया में बदलाव आया। दादी जी को हमने जब दादाजी को दादी जी से कन्वर्ट किया तो क्रिया में बदलाव आ गया था, लेकिन यहाँ तो क्रिया में बदलाव नहीं आ रहा, यानी कि यहाँ क्रिया कर्ता से संबंधित नहीं है। तो अब किससे संबंधित होगी? अखबार से। तो अखबार हम देख रहे हैं कि पुल्लिंग है, तो चलो अब हम इसको चेंज कर देते हैं, अब इसको स्त्रीलिंग में ले आते हैं, पत्रिका कर लेते हैं। तो क्या है, दादाजी द्वारा पत्रिका पढ़ी जाती है, यानी कि यहाँ पर अगर हम कर्म के लिंग में बदलाव कर रहे हैं तो क्रिया बदलाव हो रही है। तो सीधे सीधे ये किससे संबंधित है? कर्म से संबंधित, ये कर्मवाच्य में आया। दूसरा, पुजारी द्वारा पूजा की जाती है। अभी हमने वहां क्या किया था, पुजारी का पुजारिन कर दिया था, यहाँ पे भी वही कर देते हैं। पुजारी हमारा कर्तव्य है ना, वो सॉरी कर्त है ना, तो चलिए करता है, तो यहाँ पर हमने पुजारी का क्या किया, पुजारिन, पुजारिन द्वारा पूजा की जाती है। तो यहाँ तो वैसे ही रहा, कोई बदलाव नहीं आया, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्रिया इससे संबंधित नहीं है। चलिए अब हम पूजा यानी कि जो कर्म है उससे बदलते हैं, ठीक है। पूजा की जगह कुछ और बोल कर दीजिए जो स्त्रीलिंग में आता है, तो जाप कर देते हैं, जाप किया जाता होता है, ठीक है। तो क्या होगा, पुजारी द्वारा जाप किया जाता है। तो जब हमने कर्म के लिंग में बदलाव किया तो क्रिया में भी बदलाव आया, तो सीधे सीधे क्रिया किससे संबंधित है, पूजा से। इस तरीके से ये दोनों ही हमारे कर्मवाच्य के अंतर्गत आएंगे। समझ में आया? वो दोनों कर्ता थे, ये कर्म थे। अब मेन आ जाते हैं, उन्होंने क्या बोला था, हमेशा कर्मवाच्य में हम जा के विभिन्न रूपों को लगाते हैं। अब आप देखो, जाता है, जाती है, ये हमेशा जाता है या जाती है हमेशा कर्मवाच्य में आएगा, ठीक है। ये इसमें आप देखेंगे इसमें कोई ऐसा पर्टिकुलर जो है सहायक क्रिया इस्तेमाल नहीं करी जाती, लेकिन इसमें जाता या जाति के रूपों को इस्तेमाल किया जाता है कर्मवाच्य। हम्म? इस वाक्य में कर्ता के बाद से या के द्वारा का प्रयोग किया जाता है, यानी कि किसमें, कर्मवाच्य में। जैसे अभी हमने बताया कर्मवाच्य में हम हमेशा कर्ता के बाद से या के द्वारा जो है लगा देते हैं, तो इससे जो है पूरे सेंटेंस में कर्म जो है वो महत्वपूर्ण हो जाता है। हम कर्ता की महत्ता को कम करने के लिए से या के द्वारा लगाते हैं और कर्म के महत्व को बढ़ा देते हैं। ये कंपलसरी है। आप कर्तवाच्य से जब भी कर्मवाच्य में बदलाव करोगे आपको से या के द्वारा लगाना ही पड़ेगा।
जैसे यहाँ दे रहे हैं, तुलसीदास द्वारा रामचरितमानस की रचना की गई। तो यहाँ पर उन्होंने क्या बताया, कर्ता प्लस द्वारा। यहाँ पर क्या बता रहे हैं वो, कर्ता प्लस द्वारा बता रहे हैं। तो कर्ता कौन है, तुलसीदास जी हैं, है ना। कर्ता कौन है, तुलसीदास जी हैं, प्लस यहाँ पे द्वारा लगा दिया गया, ठीक है। हमेशा ये ध्यान रखिएगा, जो भी कर्ता है उसके साथ द्वारा या से लगाया जाएगा। नौकर से गिलास टूट गया, तो यहाँ पर नौकर कर्ता है प्लस से, तो यहाँ देखिए कर्ता प्लस से आ गया हमारा यहाँ पर। तो ये एक बेसिक चीज है, जब भी हम कर्तवाच्य से कर्मवाच्य में बदलाव करेंगे उसमें से हम जरूर लगाते हैं, से या द्वारा लगाते हैं। कभी कभी कर्ता का लोप रहता है। अब कुछ सब ऐसे सेंटेंस होते हैं जिनमें कर्ता होता ही नहीं है, सही बात है। ऐसे बहुत से सेंटेंस होंगे जिसमें कर्ता नहीं होगा। वो सेंटेंस कैसे होते हैं, देखिए, पेड़ लगा दिए गए हैं, पत्र भेज दिया गया है, ठीक है। अब सिंपल, अब आप ये बोलोगे कि इसमें क्या है, इसमें हम क्या करें, तो देखिए जा हमने बताया था ना कर्मवाच्य में जाता है या जाती है जैसा एक रूप जरूर होगा। वो कब होगा, जब वाक्य में कर्ता मौजूद होगा। अगर वाक्य में कर्ता नहीं है तो जाता है और जाती जैसे सहायक क्रियाएं नहीं लगाई जाएंगी। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं पेड़ लगा दिए गए। अब यहाँ पर लगा दिए गए के साथ आप प्रश्न करो तो क्या लगा दिए गए, पेड़ लगा दिए गए, तो ये कर्म कारक है। हम्म यहाँ पर ना से लगा है ना के द्वारा लगा है, कुछ नहीं लगा है, लेकिन तब भी ये क्या है, कर्मवाच्य है। कैसे है कर्मवाच्य, क्रिया इसी से संबंधित है। पेड़ लगा दिए गए हैं, देख रहे हैं। अब यहाँ पर आप कैसे पता करोगे कि किससे संबंधित हो रहे हैं, क्योंकि भाई कर्ता तो है ही नहीं, खाली कर्म आ रहा है, कर्म आ रहा है ना, तो संबंधित उसी से ही रहेगा। चलो तब भी हम यहाँ पर हटा देते हैं, हम पेड़ की जगह हम क्यारियां करते हैं, ठीक है। क्यारियां लगा दी गई हैं, क्यारियां स्त्रीलिंग हुई ना, लगा दी गई हैं, चेंजेस आए कि नहीं आए, तो आपको पता चल गया। अब इसमें देखिए कर्मवाच्य की जो भी पहचान है वो यहाँ पर कहीं मेंशन नहीं है। कर्मवाच्य की पहचान क्या थी, से लगा होगा, द्वारा लगा होगा, दोनों में से कुछ नहीं है। जाता या जाति लगा होता है वो भी नहीं है। और ये इसलिए नहीं है क्योंकि ये एक ऐसे वाक्य हैं जिन वाक्यों में कर्ता होता ही नहीं है, हुँ? उन वाक्यों में ये चीजें नहीं होती हैं। पत्र भेज दिए गए हैं, पत्र आए, पत्र भेज दिया गया है। अब पत्र की जगह पत्र जो है वो पुल्लिंग है, इसे स्त्रीलिंग कर दो। पत्र की जगह हम बोल देंगे चिट्ठी, तो क्या होगा, चिट्ठी भेज दी गई है। आया कि नहीं आया? आया। तो ये दोनों ही आपके कर्मवाच्य। कर्मवाच्य में असमर्थता सूचक वाक्यों में के द्वारा के स्थान पर से का प्रयोग किया जाता है। ऐसा केवल नकारात्मक वाक्यों में किया जाता है। अब उन्होंने क्या बोला कि हम से का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है।
जो नकारात्मक यानी कि निगेटिव सेंटेंस होते हैं, जैसे है मुझसे मुझसे अंग्रेजी नहीं बोली जाती, ठीक है, मुझसे अंग्रेजी नहीं बोली जाती। तो यहाँ पर देखिए जाति भी आया, से भी आया, से या द्वारा से, और नहीं के लिए हम हमेशा जहाँ पे भी कोई भी सेंटेंस अगर नकारात्मक होगा तो वहाँ आप द्वारा नहीं लगाना, वहाँ पर आप क्या लगाओगे, हमेशा से लगाओगे, हमेशा से लगाओगे। हम्म, मजदूर से यह भारी पत्थर नहीं उठाया गया, ठीक है, नहीं उठाया जाता है, नहीं उठाया जाता है, ठीक है, होगा सेंटेंस गलत है क्योंकि नहीं उठाया गया अगर हम बोलेंगे तो ये भाववाच्य में चला जाएगा। मजदूर से यह भारी पत्थर नहीं उठाया जाता है, तो यहाँ देखिए जाता है का स्वरूप आया और यहाँ पर से भी लगाया। देखिए मैंने गया सिर्फ इसलिए काटा है क्योंकि अगर हम यहाँ पर नहीं लिख देंगे नहीं उठाया गया तो ये सेंटेंस कर्मवाच्य नहीं भाववाच्य में हो जाएगा, और भाववाच्य अभी हमारा पढ़ना बाकी है ना, तो वहां तक अभी हम पहुंचते हैं। तो पहले ये आपको मैं समझा दूं, ठीक है, ये क्लियर हुआ। आगे बढ़ते हैं। अब हम आ गए नंबर थ्री यानी कि भाववाच्य पर। किस पर आए? भाववाच्य पर। इस वाक्य में कर्ता अथवा कर्म की नहीं बल्कि भाव अर्थात क्रिया के अर्थ की प्रधानता होती है। तो इसमें ना कर्म इंपॉर्टेंट होगा ना कर्ता इंपॉर्टेंट होगा, इसमें इंपॉर्टेंट होगी हमारी फीलिंग। यानी बेसिकली जो सेंटेंस लिखा है इसके पीछे जो अर्थ निकल रहा है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है, जो नहीं लिखा है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब उसके पचड़े में कौन पड़े जो नहीं लिखा है उसके चक्कर में हम जाएं, तो कुछ आसान तरीका, तो उसका भी आसान तरीका है। चलिए देखते हैं क्या है। देखिए जैसे यहाँ है, मरीज से उठा नहीं जाता, ठीक है, मरीज से उठा नहीं जाता। मरीज हमारा यहाँ पर क्या हो रहा है, या मरीज हमारा करता है, सिंपल मरीज हमारा क्या आ रहा है, करता आ रहा है। जैसे हम सभी सेंटेंस में कर रहे थे तो हमने यहाँ पर मरीज को ढूंढ लिया, ये हमारे करता है क्योंकि वो उठ नहीं पा रहे हैं। अब कर्म अगर हम ढूंढे इस वाक्य में तो क्या कर्म है, मरीज से उठा नहीं जाता। अब से लगा है तो हम ये कह सकते हैं कि ये कर्मवाच्य है, लेकिन अगर हम इसमें कर्म ढूंढे तो क्या होगा, मरीज से क्या नहीं किया जाता, तो उठा नहीं जाता। तो चलो मान लेते हैं इसको हम कर्म कर लेते हैं, लेकिन बेसिकली उठा जो है वो क्रिया के अंतर्गत आएगा। चलो हम मान लेते हैं, ठीक है, ये हमने इसको कर्म कर दिया, कर्ता कर्म दोनों ही हमें मिल गए। फिर यहाँ पर जाता है तो जाता हम किस में लगाते हैं, जाता हम कर्मवाच्य में लगाते हैं, से भी लगा है, उठा भी है, तो क्या ये कर्मवाच्य है? चलो पता कर लेते हैं, ठीक है, पता कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्या है, मरीज से उठा नहीं जाता, तो सबसे पहले हम मरीज से कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो मरीज से अगर हमें कनेक्ट करना है तो हमें मरीज को या तो बहुवचन कर दो, ठीक है, सिंपल। मरीजों से उठा नहीं जाता, क्रिया में चेंज नहीं आया, स्त्रीलिंग करके देख लो, ठीक है। औरत से उठा नहीं जाता, यानी कि क्रिया कर्ता से संबंधित नहीं है, ठीक है, क्रिया किससे, कर्ता से संबंधित नहीं है। चलो अब कर्म में आ जाते हैं, ठीक है। अब कर्म कुछ है, जैसे उठा है, उठा तो पुल्लिंग है, तो अब कुछ ऐसा लिखो जिसकी वजह से स्त्रीलिंग हो या बहुवचन हो जाए, कोई भी चीज़ एक ले लो। आ, लिखा नहीं जाता, पढ़ा नहीं जाता, आ, लिखी जाती है, कविता लिखी जाती है, नहीं, तो उठा की जगह कोई भी ऐसी चीज़ लगाओ जो आपकी लिंग को बदल दे, ठीक है। तो अगर हम बोलते हैं उठाई गई, ठीक है, उठाई गई, तो यहाँ पर आ जाती है मरीज से उठाई बैठाई नहीं की जाती, ठीक है, उठाई बैठाई नहीं की जाती, तो यहाँ तो नहीं आया, यानी कि ये इससे संबंधित भी नहीं है। तो सिंपल इसका मतलब है कि ये अपने आप में महत्वपूर्ण है, ये भाववाच्य आया, ठीक। चलिए, पहलवान से दौड़ा नहीं जाता, पहलवान से कनेक्टेड नहीं है, दौड़ा क्रिया है, यहाँ कर्म है ही नहीं, तो ये कर्म से संबंधित नहीं है, कर्ता से संबंधित नहीं है, तो सीधे सीधे ये क्या हो गया, भाववाच्य हो जाता है। तो मतलब इसमें देख रहे हैं आप, कर्ता है, कर्ता से संबंधित हमारी क्रिया नहीं आ रही है, कर्म है ही नहीं, तो सिंपल क्या हो गया, यहाँ पर आप देख रहे हो ये हमारा संबंधित किससे हो गया, आपका भाव से संबंधित हो गया। अब उन्होंने जो एक बात बोली थी कि अर्थ से संबंधित होगा, अर्थ से संबंधित होगा तो हम अर्थ कैसे निकालेंगे, चलो बताओ। जैसे यहाँ मरीज से उठा नहीं जाता, अब इसका अर्थ में अगर आप जाओ तो यानी कि मतलब वो बहुत ज़्यादा बीमार है, कमज़ोर है, वो नहीं कर पा रहा है, अर्थ निकल रहा है ना, हाँ, तो वो अर्थ महत्वपूर्ण है, यानी कि मरीज बहुत, वो बहुत ही ज़्यादा बीमार है। दूसरा, पहलवान से दौड़ा नहीं जाता, यानी कि पहलवान बहुत तंदुरुस्त है, भारी शरीर का है, इसलिए वो दौड़ नहीं सकता, अर्थ ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। हम्म भाववाच्य के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। क्या तथ्य हैं? इस vachya में प्रायः नकारात्मक वाक्य होते हैं, प्रायः होते हैं मतलब ज्यादातर नकारात्मक होते हैं, मगर सभी नकारात्मक नहीं होंगे, आपके सकारात्मक, एक आध अभी आपके सकारात्मक वाक्य भी आएंगे। तो ज्यादातर नकारात्मक होते हैं, लेकिन सकारात्मक वाक्य भी एक आध होते हैं। भाववाच्य में अकर्मक क्रिया का प्रयोग किया जाता है। क्रिया हमेशा अकर्मक रहेगी, ये ध्यान रखना। क्रिया कभी भी कर्म से कनेक्टेड नहीं रहेगी। किससे? कर्म से कनेक्टेड नहीं रहेगी, ठीक है।
अब आते हैं भाववाच में प्रयुक्त क्रिया सदा पुल्लिंग, अकर्मक और एक वचन रहेगी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। कर्ता कर्म चाहे पुल्लिंग हो चाहे बहुवचन हो स्त्रीलिंग हो, कोई मतलब नहीं है, क्रिया हमेशा पुल्लिंग रहेगी, अकर्मक रहेगी, एक वचन रहेगी। ये भाववाच्य का मेन फैक्ट है। तो इसमें हम अगर एक ही चीज पकड़ कर चल रहे तो ही हमको समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्रिया आप देखो, जाए, जाएगा, जाएगा, इसमें जाता हो गया, ठीक है। जाता जैसे हम यहाँ पर बोले तो हमने क्या पता पढ़ा था, कर्मवाच्य में होता है, होता है ना। तो इसमें आपको करना क्या है, ये तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है, पुल्लिंग, अकर्मक और एक वचन। वाक्य देखिए, चलो अब सोया जाए। अभी इससे पहले हमने एक चीज पढ़ी थी कि जो आपके भाववाच्य होते हैं उसमें प्रायः नकारात्मक वाक्य होते हैं, लेकिन मैंने आपको बताया था प्रायः यानी कि अक्सर जो है वो नकारात्मक वाक्य होते हैं, लेकिन सकारात्मक भी होते हैं। तो ये देखिए पॉजिटिव है, चलो अब सोया जाए, ठीक है। यहाँ पर सोया जाए जो है वो क्या है, क्रिया है। यहाँ पर ना कर्ता है ना कर्म है, ठीक है, ना कर्ता है ना ही कर्म है। इस कंडीशन में आप देख रहे हैं सोया जाए, तो आप कैसे पता करोगे कि ये भाववाच्य है? सिंपल चीज है, इसमें कर्ता नहीं है इसलिए ये कर्तवाच्य नहीं है। दूसरा, कर्म से संबंधित एक भी लक्षण नहीं है। जा तो है, जा हमने बताया था कि जा लगता है, लेकिन आप कर्म से संबंधित दूसरी चीजें देखो, क्या यहाँ पर कर्म है? नहीं है। क्या यहाँ पर से या के द्वारा जैसे शब्दों का इस्तेमाल हुआ है? नहीं हुआ है, ठीक है। इसलिए अब जैसे हमने पढ़ा था कर्मवाच्य में जो सेंटेंस में कर्ता नहीं होता है उसकी क्या पहचान हमने बताई थी, जिसमें जो है आपका क्या कहते हैं कर्ता नहीं होता है, उस कंडीशन में आपका जो है हमेशा कर्म तो एक होगा ही होगा, जैसे पेड़ था, यहाँ तो वो कर्म भी नहीं है, इसलिए ये भाववाच्य में। अब दूसरा आ जाइए, तो ये हमें समझ में आ गया ना यहाँ कर्ता है ना ही कर्म है, इसलिए सीधे सीधे ये भाववाच्य में होगा, हो गया, ठीक है। फिर है ऐसी धूप में कैसे चला जाएगा। अब बताइए ऐसी धूप में कैसे चला जाएगा, करता है यहाँ पर कोई है जिसके बारे में बात, हम तो ये नहीं बोल रहे ऐसी धूप में मैं कैसे चल सकता हूँ, ऐसे तो मैंने बोला नहीं। कर्ता इस वाक्य में पूरा है ही नहीं। कर्म पे आइए, कर्म क्या है, चला जाएगा क्रिया है, क्या चला जाएगा, क्या चला जाएगा अगर हम करते हैं तो उत्तर मिल रहा है हमें, क्या चला जाएगा अगर हमें उत्तर मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, तो क्रिया क्या है, अकर्मक है। यहाँ पे भी देखिए क्या सो, क्या, क्या सोया जाएगा, यहाँ पर भी अगर आप क्वेश्चन कर रहे हो क्या करके क्या सोया जाएगा, क्योंकि अगर हमें उत्तर मिल रहा है तो क्रिया वहां सकर्मक होगी, ध्यान रखना। अगर हमें क्या करके उत्तर मिलता है तो सकर्मक होगी, लेकिन यहाँ पर जो है आपको कर्म नहीं मिलेगा। हम्म, क्या सोया जाएगा हमें नहीं मिल रहा, उत्तर नहीं मिला। क्या क्या, क्या चला जाएगा हमें नहीं पता चला, क्या क्या चला जाएगा नहीं आंसर मिल रहा है। उसे विधवा से रोया भी नहीं जाता। अब ठीक है, ये दो तो हमने बता लिए क्योंकि हमने सीधे सीधे क्वेश्चन किया तो ये दोनों ही हमारे अकर्मक निकले, ठीक है, ये हमने बताया। पुल्लिंग है, एक वचन ही है। हम्म अब आते हैं विधवा से रोया भी नहीं जाता। अब यहाँ पर विधवा हमारी करता है, क्या नहीं किया जाता, तो यहाँ पर रोया, लेकिन रोया हमारा कर्म नहीं है, ठीक है, रोया हमारा क्रिया है। क्या रोया भी नहीं जाता, ठीक है, आपको ये देखना है क्रिया क्या है। रोया हमारी क्रिया है, रोया क्या है, क्रिया है। तो अब हम यहाँ पर क्या नहीं रोया जाता, आंसर नहीं मिल रहा है, यानी कि कर्म नहीं है। अब आप अगर इसको इससे संबंधित करो, विधवा से रोया भी नहीं जाता, विधवा स्त्रीलिंग है, क्रिया यहाँ स्त्रीलिंग होनी चाहिए, पर स्त्रीलिंग नहीं होकर पुल्लिंग है, इसलिए ये भाववाच्य, क्योंकि क्रिया हमारी क्या हुई, पुल्लिंग हो गई। दूसरी अकर्मक है क्योंकि यहाँ पर आपको कर्म भी नहीं दिख रहा है, एक वचन है, जाता है, एक वचन है, तीनों चीजें यहाँ पर पूरी हो रही हैं। फिर आते हैं इस मोटे व्यक्ति से उठा नहीं जाता, तो यहाँ पर क्रिया है उठा नहीं जाता, ठीक है, और मोटे व्यक्ति, इस मोटे व्यक्ति करता है, करता है से यहाँ पर लगा हुआ है, चलो ठीक है कर्मवाच्य का है, लेकिन तब भी यहाँ पर आप देख रहे हो कर्म नहीं है। से उठा नहीं जाता, क्या नहीं उठा जाता, आंसर नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पर कर्मवाच्य नहीं है। अब उठा नहीं जाता, मोटे व्यक्ति से उठा नहीं जाता, मोटी लड़की से उठा नहीं जाता, यानी कि क्रिया हमारा जो है कर्ता से संबंधित नहीं है, ना कर्म से संबंधित है ना क्रिया से संबंधित है, ये अपने आप में भाववाच्य है। क्या है, भाववाच्य है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए कि कई बार ऐसा होगा कि आपने, सिंपल है, अगर क्रिया को आपको संबंधित देखना है और फटाफट आंसर निकालने, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। फिर है चलो घूमने चला जाए। अब यहाँ ना <coughs> अब यहाँ पर आप देख रहे हो करता नहीं है, करता है नहीं है। यहाँ पर चला जाए, ठीक है, क्या चला जाए, घूमने चला जाए, कर्म मिल रहा है हमको, लेकिन क्या ये क्रिया इससे संबंधित होगी, नहीं होगी। क्यों? क्योंकि घूमने चला जाए ये पूरा अपने आप में एक क्रिया है, तो इसलिए ये हमारा भाववाच्य के अंतर्गत आ गया। क्लियर हो गया? आपके पास जो भी क्रिया है उसे सिर्फ संबंधित करके देखो, दोनों से संबंधित नहीं है तो वो भाववाच्य में चला आएगा। भाववाच्य को केवल कर्तवाच्य में बदला जा सकता है, कर्मवाच्य में नहीं बदला जा सकता। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्रिया अकर्मक होती है और हमेशा कर्मवाच्य में हमें सकर्म चाहिए होता है, इसलिए भाववाच्य को हम हमेशा सिर्फ कर्तवाच्य में ही तब्दील कर सकते हैं।
तो यहाँ पर हमारा ये vachya का जो टॉपिक था वो मैंने क्लियर किया। I think आपको अच्छे से समझ में आया होगा vachya क्या होता है, लेकिन अभी भी कई चीज़ें हैं जो बाकी हैं। अब ये कैसे डाउट सॉल्व होगा? इसका डाउट सॉल्व होगा जब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखने वाले हैं अपनी कर जो vachya संबंधित कुछ अभ्यास कार्य, जिसकी जल्दी जल्दी हम पूरा सारी चीज़ें सीखेंगे। तो मतलब बेसिकली हम क्या करेंगे, vachya परिवर्तन सीखेंगे। तो vachya परिवर्तन में हम vachya को पहचानना और सब कुछ करना फटाफट सीख लेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम व्याकरण के अपने दूसरे टॉपिक vachya के हम करने वाले हैं exercise. Thank you for watching, bye bye.